नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सृष्टि। आप देख रहे हैं Navodaya Times टीवी। 13 फरवरी को आप सिर्फ वैलेंटाइंस वीक या किस डे के तौर पर याद करते हैं तो आपको बता दें कि आज दिल्ली का हैप्पी बर्थडे भी है। आज राजधानी दिल्ली 90 साल की हो गई है। आज ही के दिन 13 फरवरी 1931 के ब्रिटेन के वायसराय लॉर्ड इरविन ने भारत में इसका उद्घाटन किया था। आज ही के दिन आपको बता दें कि राजधानी दिल्ली राजधानी बनी थी, क्योंकि 12 दिसंबर 1911 को कलकत्ता से शिफ्ट करके दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया था। भारत की राजधानी नई दिल्ली को नया नाम इसके विधिवत उद्घाटन से पहले 21 दिसंबर 1926 को मिला। नई राजधानी के नाम पर मुहर लगने से पहले इसके नाम पर इंपीरियल दिल्ली, रायसीना और साउथ दिल्ली जैसे नामों पर विचार हो रहा था। वायसराय लॉर्ड इरविन दिल्ली नाम रखने के पक्ष में थे। दिल्ली के नाम पर मुहर लगा दी गई। बता दें कि ये जानकारी राष्ट्रीय अभिलेखागार के दस्तावेजों में दर्ज है। दिल्ली आगे बढ़ती रही और दिल्ली में जो भी आया उसे दिल्ली ने गले लगाया। बता दें कि आज़ादी के बाद तीन सरकारी भवनों का निर्माण हुआ। 1955 में सुप्रीम कोर्ट, अशोक होटल और विज्ञान भवन का निर्माण हुआ। ये तीनों भवन सरकारी थे। इससे पहले कोई भी सरकारी भवन दिल्ली में मौजूद नहीं था। राजधानी दिल्ली के लिए 1950 का दशक बेहद अहम था, क्योंकि इस दौरान आईआईटी दिल्ली का निर्माण हुआ। आईआईटी दिल्ली के निर्माण की जिम्मेदारी प्रोफेसर जेके चौधरी को दी गई थी। उसके बाद उन्नीस सौ उनसठ में जेएनयू का निर्माण हुआ। राजधानी दिल्ली में नई इमारतों के निर्माण में कई वास्तुकारों का गजब का योगदान रहा। उन्हीं में से एक थे कलकत्ता से आए हबीब रहमान, जिन्होंने आरके पुरम, सरोजनी नगर, आईएनए में कई सरकारी भवनों के निर्माण के डिजाइन तैयार किए। 1961 में हबीब रहमान ने रविंद्र भवन का डिजाइन तैयार किया। इसके साथ ही कई भवनों के डिजाइन भी तैयार किए। बता दें कि यहाँ उन्नीस सौ उनसठ में चिड़ियाघर भी चालू हुआ। नई दिल्ली के आगे बढ़ने की कहानी लिखी जाएगी तो एशियाड बयासी और कॉमनवेल्थ गेम 2012 का जिक्र कैसे नहीं होगा। बता दें कि यहाँ पर कई स्टेडियम, कई पार्क और कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो राजधानी की शान बढ़ा रहे हैं। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, इंदिरा गांधी स्टेडियम वगैरह लेके कई सारे ऐसी चीज़ों से दिल्ली का विकास और विस्तार का सफ़र जारी है और इस सफ़र को आसान कर रहा है दिल्ली मेट्रो। लेकिन अब एक बार फिर से दिल्ली की शक्ल बदलने जा रही है। सरकार एक बार फिर से दिल्ली में नई संसद का निर्माण करने जा रही है और दिल्ली की सूरत बदलने जा रही है। दिल्ली बढ़ती रहेगी, बदलती रहेगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Navodaya Times टीवी। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त।